हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विकास और आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपके पास भी है Android Tv या Smart Tv और आपका उसमें लग गया है Safe Mode, नीचे की तरफ या कहीं पर भी Safe Mode दिखाता है, तो उसे हम कैसे हटाएं आइए जानते हैं। तो अभी हमारे टीवी में Safe Mode लग गया था, तो उसे हमने कैसे हटाया है, क्या-क्या स्टेप फॉलो करे हैं, आइए जानते हैं। इसका सबसे पहला और सबसे बढ़िया स्टेप है अपने टीवी को एक बार बंद कर देना और फिर से उसको चालू करना। यहाँ पे अपने टीवी को डायरेक्ट खटके से यानी कि स्विच बोर्ड से बंद कर दीजिए और फिर दोबारा चालू करिए, आपका Safe Mode हट जाएगा। फिर दूसरी चीज़, आप अपने टीवी की सेटिंग्स में जाइए। यहाँ पे सेटिंग्स दे रखा है, हर टीवी में अलग-अलग होता है। आप अगर इसमें सेटिंग थोड़ी रीसेट कर सकते हैं तो कर दीजिए। यहाँ पे सेटिंग रीसेट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा कहीं ना कहीं, देख लीजिए। तो यहाँ पे सिस्टम इन्फो में जाइए, यहाँ पे चेक करिए आपका जो सेटिंग रीसेट ऑप्शन है यहाँ कहाँ पर है। इसके अलावा आप अपने टीवी को रिमोट से भी बंद करके देखिए, यानी कि जो रिमोट में बटन होते हैं, लाल बटन वाला, इसे भी इस्तेमाल करके देखिए, इससे भी आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। पर सबसे पहला तरीका यही है, आप अपने टीवी को डायरेक्ट खटके से बंद करके देखिए। इसको आप कम से कम तीन या चार बार ट्राई करिए, यानी कि टीवी को चलाइए, Safe Mode अगर आता है तो डायरेक्ट उसको बंद कर दीजिए और फिर उसको दोबारा चालू करिए, आपका Safe Mode हट जाएगा। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।